परीक्षाओं की तैयारी के लिए चैनल को Subscribe करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन पर क्लिक करना ना भूलें।
हेलो फ्रेंड्स, my self Pankaj और स्वागत है आपका लॉजिक Guru पे। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी दिनों बाद हम ये लेक्चर अपलोड कर रहे हैं, जिसके लिए सॉरी। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा सब्जेक्ट है PGDCA DCA 2nd sem दोनों के लिए है। IT trends आपका सब्जेक्ट है और आज का जो टॉपिक है वो है concept of E governance, E democracy and triple P model. IT trends subject से बिलोंग करता है। तो पीजीडीसी और डीसीए को दो यूनिट जो है वो कॉमन है IT trends में और दोनों को ये सब्जेक्ट है। तो दो यूनिट हम कॉमन कॉमन पढ़ेंगे, बाकी यूनिट हम अलग-अलग पढ़ेंगे। हमारे जो पार्टनर हैं, एजुकेशनल पार्टनर है, एजुकेशनल पार्टनर है वो है दक्ष एकेडमी धार से। और ये जो सब्जेक्ट हम आपको पढ़ा रहे हैं IT trends, ये है माखनलाल चतुर्वेदी यूनिवर्सिटी भोपाल में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स के लिए, जो कि PGDCA DCA कर रहे हैं। अदर यूनिवर्सिटी से बिलोंग करने वाले स्टूडेंट भी अगर इस टॉपिक से रिलेटेड है तो वो भी इसकी स्टडी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला लेक्चर IT trends का PGDCA DCA 2nd sem के लिए। चलिए तो सबसे पहले हम देख लेते हैं concept of E governance. E governance का कंसेप्ट क्या होता है, तो उसको समझने के लिए हम एक इंट्रोडक्शन आपको सबसे पहले दे देते हैं कि सरकार के शासकीय कार्यों को जन जन तक पहुंचाने के लिए E Governance को विकसित किया गया। तो सरकार के जितने भी गवर्नमेंट, गवर्नमेंट से रिलेटेड जितने भी कार्य होते हैं उसको जन जन तक, मतलब जनता तक, हमारा हम तक पहुंचाने के लिए जो आ, काम किए जाते हैं पहुंचाने के लिए, वो E Governance द्वारा विकसित किए जाते हैं। E Governance वह माध्यम होता है जिसकी सहायता से आम आदमी बिना किसी सरकारी कार्यालय में गए बिना किसी कार्य के लिए आवेदन कर सकता है। मतलब आप घर बैठे इनके पोर्टल से, इनकी वेबसाइट से या इनकी एप्लीकेशन से बिना शासकीय कार्यालय में जाकर काम कर सकते हैं और अपनी समस्याएं सीधे संबंधित कार्यालय तक पहुंचा सकते हैं। चलिए, इस प्रकार शासकीय कार्यों में जनता की भागीदारी सुनिश्चित की जाती है। इंटरनेट और वेब पोर्टल की सहायता से आम जनता तक शासकीय कार्यालयों की उपलब्धता करवाना ही E Governance कहलाता है। तो ये जो मेन पॉइंट हमारा हो गया कि शासकीय कार्यालयों की उपलब्धता करवाना ही E Governance कहलाता है, किन तक? आम जनता तक। तो बिना शासकीय कार्यालय जाए आप घर बैठे काम कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा E Governance के मुख्य बिंदु जो देख लेते हैं कौन-कौन से हैं। तो आयकर भरने के साथ साथ ये बिजली, पानी, फोन बिल, बीमा, आदि के लिए भुगतान करने से लेकर नौकरी के लिए फॉर्म भरना, रिजल्ट देखना, आय जाति के प्रमाण पत्र आपके बनते हैं, मूल निवासी प्रमाण पत्र बनाने के लिए, जैसे सारे काम आप E Governance के माध्यम से घर बैठे इंटरनेट के माध्यम से आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको कार्यालय जाने की आवश्यकता नहीं होती, विशेष परिस्थितियों में ही आपको जाना होता है। सरकारी कोर्ट में भी जब अब किसी मुकदमे की तारीख के लिए आपको कोर्ट नहीं जाना पड़ता, वह सुविधा आपको ऑनलाइन मिल जाती है। कोई भी प्रॉपर्टी या मकान का नक्शा पास कराने के लिए भी आपको कहीं घूमना नहीं पड़ता है, वो भी आपका ऑनलाइन होने लगा है। ठीक है, बस टिकट की बुकिंग आपकी ऑनलाइन होती है, आप जैसे जानते ही हैं। रेलवे टिकट आपके ऑनलाइन बुकिंग हो जाते हैं। तो ये सब सरकारी डिपार्टमेंट है जो ऑनलाइन, तो ये सारी सुविधाएँ मिलती है। अब आगे बढ़ते हैं और हमारा अगला टॉपिक देख लेते हैं, वो है हमारा concept of E democracy. Concept of E democracy के इंट्रोडक्शन में देखते हैं तो लोकतंत्र को इंटरनेट के माध्यम से जनता तक सुगमता से पहुंचाना ही E Democracy का उद्देश्य है। ये इसका उद्देश्य क्या रहता है, इंटरनेट के माध्यम से लोकतंत्र को इंटरनेट के माध्यम से जनता तक सुगमता से मतलब आसानी से पहुंचाना ही E Democracy का उद्देश्य होता है। शासन द्वारा लिए जाने वाले निर्णयों में जनता की भागीदारी को सुनिश्चित कराने का कार्य E Democracy के माध्यम से किया जाता है। जैसे आपकी वोटिंग ली जाती है, आपसे पूछा जाता है, तो शासन जब निर्णय लेता है तो आपकी भागीदारी भी चाहता है। यह एक ऐसा माध्यम है जिसमें जनता सर्वे, फोरम, पोर्टल, Twitter आदि के माध्यम से किसी योजना या नए बनाए जाने वाले कानून आदि के संबंध में आपसे सरकार तक अपने सुझाव आप उन तक पहुंचा सकते हैं इन सब माध्यम से। तो सरकार इन सब माध्यम से आपसे सुझाव मांगती है ताकि आपकी भी भूमिका उन निर्णयों में शामिल हो। ठीक है, जैसे कोई नया कानून बना रहे हैं या इस तरीके के कोई कार्य कर रही है सरकार, तो ये आपका E Democracy का कंसेप्ट ऑफ डेमोक्रेसी, इसी को हम कंटिन्यू अभी रख रहे हैं। आगे देख लेते हैं कि लोकतंत्र शब्द एक इसका मीनिंग बता देते हैं, एक अंग्रेजी का पर्याय डेमोक्रेसी से है। डेमोक्रेसी इज इक्वल टू लोकतंत्र, जिसकी उत्पत्ति ग्रीक शब्द डेमोस से हुई है। ग्रीक भाषा का शब्द है और डेमोस का अर्थ होता है जनसाधारण, और इस शब्द में क्रेसी शब्द जोड़ दें, क्रेसी शब्द जोड़ देने से इसका अर्थ है शासन, इसका अर्थ क्या हो जाता है शासन। तो जनसाधारण शासन पूरा अगर इसको देखें तो इस प्रकार डेमो प्लस क्रेसी से डेमोक्रेसी शब्द की रचना हुई, जैसे कि उत्पत्ति के आधार से ही स्पष्ट हो जाता है कि डेमोक्रेसी शब्द का अर्थ होता है जनता का शासन। ठीक है, चलिए, लोकतंत्र का शाब्दिक अर्थ है लोगों का शासन, जनता लोक, शासन तंत्र या प्रजातंत्र भी कह सकते हैं। इसमें जनता अपना शासक खुद चुनती है यह शब्द लोकतांत्रिक व्यवस्था और लोकतांत्रिक राज्य दोनों के लिए प्रयुक्त होता है, जैसा कि हमारे इंडिया में होता है। यहाँ पे हम सब एक नेता को चुनते हैं और वो हमारे लिए कार्य करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं तो अगला कंसेप्ट हमारा आता है concept of triple P model. ये कमर्शियल कंसेप्ट के आधार पे देखें तो इसका जो फुल फॉर्म हो जाता है ट्रिपल पी का, वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप हो जाता है। इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। इस मॉडल में सरकार निजी कंपनी के साथ अपनी परियोजनाओं को अंजाम देती है। ठीक है, प्राइवेट कंपनी के साथ अपनी जो भी परियोजना योजना चल रही है उनको अंजाम देना। देश के कई हाईवे इसी मॉडल पे बने हैं। ठीक है, उनके साथ टाई अप करते हैं प्राइवेट कंपनी के साथ और अपने काम को विकसित करवाती है सरकार। चलिए, यह एक ऐसा करार है जिसके द्वारा किसी जन सेवा या बुनियादी ढांचे के विकास के लिए धन की व्यवस्था की जाती है। इसमें सरकारी और निजी ऑर्गेनाइजेशन मिलकर अपने अनुभवों का प्रयोग करते हैं और पहले से निर्धारित लक्ष्य पर काम करते हैं और उसे हासिल करते हैं। ठीक है, जैसे रोड बनाना हुआ, उसका एक टारगेट निश्चित कर लिया, इतने का बनेगा, इतने समय में बनेगा, इस तरीके के काम किए जाते हैं। इसकी ज़रूरत इसलिए पड़ती है क्योंकि सरकार के पास इतना धन नहीं होता है जिससे कि वह हजारों करोड़ रुपए की घोषणाएं को पूरा कर सके। ऐसी स्थिति में सरकार प्राइवेट कंपनियों के साथ करार करती है और इन परियोजनाओं को पूरा करती है। इसलिए ट्रिपल पी मॉडल होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, सरकार और प्राइवेट कंपनियों की एक पार्टनरशिप। चलिए इसके फायदे देख लेते हैं ट्रिपल पी मॉडल के। तो इस मॉडल का उपयोग करने से परियोजनाएं सही लागत पर और सही समय पर पूरी हो जाती है। काम समय से पूरा होने के कारण निर्धारित परियोजना से होने वाले आय भी समय पे शुरू हो जाती है, जिससे सरकार की आय में भी बढ़ोतरी होने लगती है। परियोजना को पूरा करने में श्रम और पूंजी संसाधनों की प्रोडक्टिविटी बढ़ाकर अर्थव्यवस्था की क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। इस मॉडल के तहत किसी किए गए काम की क्वालिटी सरकार के काम के मुकाबले अच्छी होती है और साथ ही काम अपने निर्धारित योजना के अनुसार ही होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा concept of E governance, E democracy and triple P model. दोस्तों हमारी एक नई वेबसाइट हमने लॉन्च की है, technology tips dot in. Technology tips dot in एक टेक्निकल टेक्नोलॉजी टेक से रिलेटेड, मतलब टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हम आपको टिप्स यहाँ पर देते हैं। और ये वीडियो भी क्योंकि एक टेक्निकल वीडियो है तो ये वाला कंटेंट भी आपको इस वेबसाइट पे मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए, वहाँ जाकर आप इसे विजिट कर सकते हैं। और हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है लॉजिक Guru डॉट ओ आर जी, वहाँ पर भी आपको ये कंटेंट मिल जाएगा, तो एक बार ज़रूर विजिट करें। ठीक है दोस्तों, तो मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, शेयर ज़रूर करिए, क्योंकि हो सकता है आपके दोस्त P G D C D C कर रहे हैं और नहीं भी कर रहे हैं तो ये सारे नॉलेज आपको होना चाहिए।
और वीडियो को शेयर तो कर ही रहे हैं, लाइक तो आप कर ही रहे हैं, और हमारे चैनल को Subscribe ज़रूर कर दीजिए। Thank you.